Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है what is net attendance ratio. तो इस क्वेश्चन का मतलब है net attendance ratio क्या है। तो चलिए समझते हैं इसको आंसर से। net attendance ratio ये बताता है स्टूडेंट्स कि टोटल नंबर ऑफ जो चिल्ड्रन है, जो बच्चों की जो संख्या है, जो नंबर है, वो भी एज ग्रुप 14 या 15 इयर्स के होने चाहिए। तो आप ये बोल सकते हैं कि टोटल चिल्ड्रन जो कि 14 या 15 साल की उम्र के हैं और अगर वो अटेंड करते हैं स्कूल, यानी कि स्कूल पढ़ने जाते हैं, as compare to the total number of children, total जितने भी बच्चे हैं उसी एज ग्रुप के, यानी कि 14 ईयर एंड 15 ईयर्स के, तो उसको बोला जाता है net attendance ratio. और इसको मेजर किया जाता है परसेंटेज के फॉर्म में, यानी कि जब भी आप इसका आंसर निकालेंगे तो आखिरी में परसेंटेज लगाएंगे, क्योंकि जैसे आप रिजल्ट निकालते हैं ना स्टूडेंट्स परसेंटेज में, वैसे ही net attendance ratio भी परसेंटेज में ही काउंट किया जाता है। तो इस चीज को समझिए स्टूडेंट्स, जितने भी 14 और 15 साल के जो बच्चे हैं उनमें से जितने बच्चे 14 और 15 साल के ही अटेंड करते हैं स्कूल, कि टोटल 14 और 15 साल के जितने भी बच्चे हैं उसमें से जितने बच्चे स्कूल अटेंड करते हैं, जाते हैं, उसको बोला जाता है net attendance ratio और इसको कैलकुलेट किया जाता है परसेंटेज के फॉर्म में। तो यहाँ पे इसका फॉर्मूला क्या होगा स्टूडेंट्स, देखिए यहाँ पे ये वर्ड है रेशियो, रेशियो यानी होता है अपॉन, राइट, अपॉन होता है, ये ऐसे हम लिखते हैं रेशियो जनरली, राइट। और इसको जब अगर यहाँ पे मान लीजिए टू रेशियो थ्री है तो टू अपॉन थ्री लिखते हैं, राइट। तो अगर इस चीज को इस एग्जाम्पल से समझते हैं स्टूडेंट्स, तो मान लेते हैं कि टोटल 14 या 15 साल वाले जो बच्चे हैं वो है 3, एंड उसमें से सिर्फ 2 ही बच्चे हैं जो कि स्कूल अटेंड करते हैं। तो उस केस में net attendance ratio हम लिखेंगे टू अपॉन थ्री, और क्योंकि यहाँ पे हमको इसको परसेंटेज में निकालना है तो हम मल्टीप्लाई कर देंगे 100 का यहाँ पे, और जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा 66.67%। ओके, तो इस तरीके से काउंट किया जाता है net attendance ratio को। आई होप स्टूडेंट्स आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।